हेलो एवरीवन, सो एक और इंपॉर्टेंट एरिया को डिस्कस करते हैं इस पर्टिकुलर लेक्चर के अंदर, और आज हम Social Reforms जो किए गए थे उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। सो हम ये चीज़ें देखेंगे कि Social Reforms किस किस एरिया से आए, किस किस जगह पर आए और किन लोगों के द्वारा इन्हें लेकर आया गया। चलिए सबसे पहले हम देखेंगे कि Social Reforms या फिर जो रिफॉर्म्स मूवमेंट आए इंडिया के अंदर, भारत के अंदर, उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन क्या था। देखिए, जब ब्रिटिशर्स भारत में आए उससे पहले भी हमारी जो सोसाइटी थी वो कोई परफेक्ट सोसाइटी नहीं हुआ करती थी। भारतीयों में भी बहुत सारी ऐसी चीजें थी जिसमें रिफॉर्म करने की जरूरत थी, और उसमें से कुछ एरियाज थे जैसे कि सुपरस्टिशन, पॉलीथिज्म, मतलब हम लोग सुपरस्टिशियस काफी ज्यादा थे, मल्टीपल गॉड्स जो हैं उसको भी कुछ लोग अच्छा नहीं मानते थे, आइडोलेट्री को भी कुछ लोग अच्छा नहीं मानते थे। जो विमेन की पोजीशन थी वो यहाँ पर डिग्रेड थी, मतलब सेकंड जो आपका स्टैचर होता है वो यहाँ पर दिया गया था विमेन को, मतलब उनको मेल्स के बराबर नहीं समझाता था, था। और साथ ही साथ एक्सप्लॉइटेटिव कास्ट हायरार्की एग्जिस्ट करती थी। देखिए, पॉलीथिज्म, आइडोलेट्री ये तो पर्सनल बिलीफ्स होते हैं, तो कुछ लोग अगर मल्टीपल गॉड्स को मानते हैं या फिर मूर्ति पूजा करते हैं, ये उनका पर्सनल एक तरीका हो सकता है किस चीज का, पूजा करने का, राइट। लेकिन किसी भी हालत में जो सेकंड ग्रेड स्टेटस जो होता है विमेन का, जहां पे विमेन को इक्वल ट्रीट नहीं किया जाता या फिर कास्ट हायरार्की जहां पर होती है उसको बर्दाश्त नहीं किया जा सकता था, जहां पर रिफॉर्म्स लाने की काफी ज्यादा जरूरत थी। धीरे धीरे हुआ क्या, एजुकेशन को स्प्रेड किया गया, लोगों के अंदर अवेयरनेस भी लाई गई कि किस तरीके से वो इनको यूज करते हुए जो सोसाइटी के अंदर ऑब्स्क्यूरेंटिज्म है, एक्सप्लॉइटेटिव कास्ट हायरार्कीज हैं और विमेन के साथ जो एक्सप्लॉइटेशन किया जाता है उसको दूर किया जा सके। धीरे धीरे इसके बाद नेशनलिज्म की जो भावना है, डेमोक्रेसी की जो भावना है, वो भी लोगों के अंदर आनी शुरू हुई। और ये वही टाइम था जब हमने क्या करना शुरू किया, हमने पर्दा सिस्टम को चैलेंज किया, हमने अर्ली मैरिज को चैलेंज किया, हमने लैक ऑफ एजुकेशन को चैलेंज किया, फीमेल इन्फेंटिसाइड किया जाता था उसको चैलेंज किया, इवन मल्टीपल मैरिजेस, पॉलीगमी जिसको कहा जाता है वो किया जाता था, उसको भी यहां पर चैलेंज किया गया। जो मैरिज के बाद अनइक्वल राइट्स होते हैं, डाइवोर्स के टाइम पर भी अनइक्वल राइट्स होते हैं, इनहेरिटेंस के टाइम पर भी जो अनइक्वल राइट्स होते हैं, उन सबको यहाँ पर चैलेंज किया। और इसमें सबसे बड़ी बात जो है वो होगी सती। सती को हमने यहाँ पे एबोलिश कर दिया, ठीक है। यहाँ पर जो विडो रिमैरिज के ऊपर एक रिस्ट्रिक्शन लगाई थी उसको भी दूर करने की कोशिश करी गई। मेजर कंट्रीब्यूटर्स की बात करें तो इसके अंदर काफी सारे ऐसे कंट्रीब्यूटर्स थे, अगर हम इंडिविजुअल लेवल पे बात करें या फिर एसोसिएशन लेवल पे बात करें, जिन्होंने इसके अंदर काफी ज्यादा साथ दिया।
इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो है बंगाल रेगुलेशन 1829 में सती को बैन कर दिया गया और इस सती को बैन कराने में ऑफकोर्स यहाँ पे ब्रिटिशर्स ने हेल्प करी, लेकिन राजा राम मोहन रॉय जो थे उनका रोल सबसे ज्यादा सिग्निफिकेंट माना जाता है, ठीक है। इसके अलावा हिंदू विडो रिमैरिज एक्ट 1856 में लेकर आया गया, एज ऑफ कॉन्सेंट एक्ट 1891 के अंदर लेकर आया गया, जिसमें विमेन को एम्पावर करने की काफी ज्यादा कोशिश करी गई, ठीक है। इसके अलावा डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट जो है ये भी 1961 में, ये आजादी के बाद लेकर आया गया, ठीक है, जिससे फर्दर 1986 में, जैसे आप जानते हैं आज के दिन में डाउरी को लेना या देना वो एक अपराध माना जाता है, लेकिन ऑफकोर्स ब्रिटिश टाइम में हम इसको पास नहीं कर पाए। लेकिन काफी सारे दूसरे एरियाज ऐसे थे जैसे कि आप कह सकते हैं कि इसमें हमने, अ, शारदा एक्ट जो था वो लेकर आए, साथ ही साथ स्पेशल मैरिज एक्ट जो है 1954 में आया। तो काफी सारी चीजों को हमने चेंज किया, लेकिन कुछ चीजें जो रह गई वो हमने अपनी इंडिपेंडेंस के बाद चेंज करनी शुरू करी। यहां पर अब विमेन को एम्पावरमेंट करने के लिए हमने क्या-क्या किया वो मैंने आपको बताया, लेकिन कास्ट बेस्ड एक्सप्लोइटेशन जो था उसके अगेंस्ट में हमने क्या-क्या चीजें करी। देखिए, देवर वेरियस थिंग्स जो थी जिसने डायरेक्टली इनडायरेक्टली कास्ट बेस्ड हायरार्कीज को खत्म करने का काम किया। जैसे कि हमारे पास हम अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन लेकर आए और आप जानते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से जो कास्ट हायरार्कीज हैं वो एग्जिस्ट नहीं करती हैं और वो इस चीज को लेकर सपोर्ट भी नहीं करता है। देन ऐसी फोर्सेस जो थी कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा लाई गई, जैसे कि हमारे यहां पर क्या होता था, पहले कास्ट के बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था, लेकिन अंग्रेजों ने ये चीज प्रैक्टिस नहीं करी, ठीक है। तो अंग्रेज जब भी जॉब अपॉर्चुनिटीज देते थे वो कास्ट के बेसिस पे नहीं देते थे, मेरिट के बेसिस पे देते थे। सेकंड, सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स हमारे देश में चलाए गए, नेशनल मूवमेंट आया जिसमें हर किसी ने बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेट किया। गांधी ने भी अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट में कैंपेन्स चलाए और बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो तो यहां पर भूला जा ही नहीं सकता है, ठीक है। तो ये सब एरियाज जो थे हमने देखे जिसकी वजह से जो कास्ट बेस्ड हायरार्कीज थी वो भी रिफॉर्म करी गई, उसको भी ठीक किया गया, जिसकी सबसे ज्यादा ठीक करने की हमारे देश में जरूरत थी। तो दो ऐसे एरिया थे हमारे देश के अंदर, एक विमेन एम्पावरमेंट का और एक कास्ट हायरार्की का, जिसको दूर करना बहुत ज्यादा जरूरी था और वो हमने यहां पर करके भी दिखाया।